Majometry चैनल पर आज हम बच्चों बात करने वाले हैं नंबर सिस्टम। और नंबर सिस्टम इतना इंपॉर्टेंट चैप्टर है, यहाँ से ऐसा कोई एग्ज़ाम नहीं है जो क्वेश्चन ना पूछता हो। और इसका कुछ कॉन्सेप्ट्स हैं, दो चार बातें हैं, अगर आप सीख लेते हो तो ये चैप्टर आपको बहुत आसान लगेगा। तो जैसे हम बात करें आपसे, जैसे क्वेश्चन वैसे सब दिए हुए हैं, लेकिन कुछ हम आपको समझाएंगे कि नंबर सिस्टम में क्या होता है, रिमाइंडर कैसे निकालते हैं। तो आप ये समझ लो, कोई भी जो नंबर होता है वो अपने रिमाइंडर के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है। सबसे पहले आपको ये आना चाहिए, और दूसरा ये आना चाहिए, जैसे मान लीजिए, जैसे मॉडल वगैरह पढ़ते थे इंटर में तो वो तो बहुत हाई लेवल हो जाएगा, लेकिन अगर आपको वनडे एग्जाम देना है, वनडे एग्जाम एसएससी हो गया, रेलवे हो गया, यूपीपी हो गया, तो आपने देखा होगा कि ये दो तरह के फॉर्म होते हैं। एक तो होता है ये वाला फॉर्मेट, इसको आपको ध्यान रखना है। एक होता है ये वाला फॉर्मेट, इसको आप नोट करते रहिए साथ में। जैसे यहाँ एन अगर ऑड है तो यहाँ पर रिमाइंडर एक होता, ए होता है, ए मतलब यहाँ जो होता है ये। और अगर यही एन क्या होगा, इवन होगा, सम संख्या होगी, तो रिमाइंडर वन आता है। और जो कम होता है तो एन कुछ भी रहे, मतलब सम रहे और चाहे विषम रहे, मतलब अगर हम बात करें इस स्टेटमेंट की तो यहाँ पर एन अगर ऑड है तो रिमाइंडर क्या होगा, वही ए रहेगा। जैसे ये समझो, जैसे लिखा है पाँच की पावर नाइन्टी सेवन, अगर हमको सिक्स से डिवाइड करना है, अगर इस फॉर्म का कोई क्वेश्चन दिया हुआ है इस तरह, तो ये समझ जाओ ये पावर कैसी है, विषम। विषम क्या होता है, ऑड नंबर वही नंबर होते हैं जो टू से डिवाइड नहीं होते हैं। अब देखो यहाँ पर ये क्या है, पाँच है, तो रिमाइंडर आपका सीधा आपका फाइव आ जाएगा, ये आपका रिमाइंडर आ जाएगा फाइव, ये बस समझ गए। मतलब आपको क्या करना है, खाली क्वेश्चन किस टाइप का है आपको तरीका समझना है। इसका प्रूविंग बाइनोमियल थ्योरम से होता है, बहुत बड़ा तो नहीं है, प्रूव भी कर सकते हैं, बट अभी क्वेश्चंस कर लो आप। अब ऐसे ये है, जैसे मान लो सेवन की पावर एट्टी नाइन होता, ये अपान मान लो यहाँ पे, फिर होता मान लो एट होता है, एक ज़्यादा होता, तो इस कंडीशन में क्या होता है, तब भी रिमाइंडर क्या आता है, सेवन आता, क्योंकि यहाँ जो बेस होगा वही होगा। अच्छा यहाँ क्या होता है, यहाँ पर कोई भी पावर हो, चाहे सम हो चाहे विषम हो, सदैव रिमाइंडर एक ही आता है दोनों कंडीशन में, चाहे एन जो है ऑड हो और चाहे एन जो है इवन हो, मतलब ऑड इवन दोनों पर वही सेम होता है। कितना अच्छा है देखो, यहाँ पर विषम पावर हो चाहे सम पावर हो, ऑड इवन हो, एक कम है। जैसे मान लो 73 की पावर 92 लिखा है, अपान जो है 72 है, तब भी रिमाइंडर वन आएगा। और अगर जो है 73 की पावर मान लो 91 है, अपान 72 है, तो भी रिमाइंडर बनाया। मतलब आपको क्वेश्चन में क्या ढूंढना है, क्वेश्चन में ये, ये वाला फॉर्मेट ढूंढना है। ये पहला केस है, ये जो है हमारा केस नंबर वन है, ये समझ लो।
पहले केस में हम क्या सीखे? पहले केस में हम लोग ये सीखे कि अगर मान लो कोई भी नंबर है, कोई भी नंबर है उसको डिवाइड करते हैं, अगर एक का डिफरेंस है बेस से और इसमें, तो समझ जाओ कि पावर पे डिपेंड करता है, पावर कैसी है एक का डिफरेंस पे। ये दो केस हो गए, इस पर क्वेश्चन आएगा तो आप ज़रूर कर ले जाओगे। अच्छा, उसके बाद दूसरा केस क्या बनता है? दूसरा केस बनता है प्राइम नंबर वाला। ये बहुत खतरनाक केस बनता है। ये जो प्राइम नंबर वाला केस बनता है, जैसे मान लो सात की पावर नाइन्टी सेवन है और हमको यहाँ इलेवन से डिवाइड करना है, ये, ये जो केस बनता है। अब ये केस कैसा है? ये प्राइम नंबर है। वैसे तो जो फर्मेट थ्योरम होती है, ए की power a minus one upon n होती है, और एन क्या होता है? प्राइम होता है। तो ये समझ जाओ, प्राइम मतलब अभाज्य, प्राइम का मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है अभाज्य। आई बात समझ में? तो यहाँ ऑलवेज रिमाइंडर एक होता है। ये केस टू कह सकते हो इसे। ये केस क्या है? ये केस टू है। मतलब केस टू में ए की power n minus one upon n, मतलब अगर रिमाइंडर कैसा है, रिमाइंडर वन कब होगा? जब एन कैसा होगा? प्राइम। अब प्राइम नंबर क्या होते हैं? प्राइम नंबर वे होते हैं जिनके सिर्फ टू फैक्टर्स होते हैं, एक तो वन होता है, दूसरा इटसेल्फ होता है। जैसे मान लो आपसे कहता है कि सेवन की पावर नाइन्टी थ्री है और यहाँ पर जो है मान लो इलेवन दिया होता, वही जो लिखा था ऊपर, और लेकिन यहाँ इलेवन, जैसे मान लो डिवाइड बाई इलेवन है और यहाँ लिखा होता टेन, ऐसे लिखा होता ये, तो इसका रिमाइंडर सदैव क्या आता? एक आता। ये ये जो केस है टू नंबर है, इसको फर्मेट थ्योरम भी कहते हैं और ये प्राइम नंबर पर डिपेंड करता है। तो अब ऐसा क्यों होता है, अब हम उस पर चर्चा करेंगे। ऐसा इसलिए बेटा होता है कि जैसे ये इलेवन है तो एक रिपीटिंग होती है। क्या होती है? एक रिपीटिंग होती है। रिपीटिंग क्या होती है? रिपीटिंग होती है रिमाइंडर की। जैसे मान लो हम कहें आपसे कि सेवन की पावर, अभी दिखाते हैं आपको, थोड़ा छोटा नंबर लेते हैं। जैसे मान लो हम आपसे कहें कि दो की पावर सिक्सटीन को भाग करना है पाँच से और बताना है रिमाइंडर। तो रिपीटिंग क्या होती है समझो पहले, ये मॉडल क्या होता है। तो दो की पावर एक को हम पहले भाग करते हैं पाँच से, तो छोटा होता है तो वही शेषफल होता है, अगर छोटा है तो वही शेषफल हो जाएगा। अगर दो की पावर दो लेते हैं, पाँच से भाग करते हैं तो दो दूनी चार, चार हो गया तो छोटा है तो चार रहेगा। फिर दो की पावर तीन लेते हैं, पाँच से आठ हो गया तो यहाँ पे तीन आ जाएगा, और दो की पावर चार पाँच से करेंगे सोलह तो आ जाएगा कितना, एक आ जाएगा। रिमाइंडर में जब एक मॉड्यूल होता है तो वहाँ से रिपीटेशन शुरू होता है, रिपीट हो जाता शुरू हो जाता है। अगर एक आ गया, पावर जब ऊपर बढ़ती है, पावर अगर होती है, अगर रिमाइंडर एक आता है तो समझ जाओ वहाँ से रिपीटेशन शुरू हो जाता है।
वन के बाद अगर ऐसे रिपीटिंग हो रही होती इस तरह तो जीरो के बाद रिपीटिंग शुरू होती है। जब जीरो बचता है तो वहाँ से रिपीटिंग, मतलब जैसे दो चार तीन एक आया है तो अब एक फिर आएगा, ये कहने का मतलब है। जैसे मान लो दो चार तीन एक आ गया, अब अगला इस दो की पावर पाँच जैसे ही मिलेंगे तो रिमाइंडर फिर दो ही आएगा। दो की पावर जैसे ही हम छः लेंगे रिमाइंडर चार आएगा, मतलब सात लेंगे तीन आएगा। तो ऐसे ही सीरीज चलती रहेगी। इसलिए पावर को हम क्या करते हैं, फोर से डिवाइड कर देते हैं, क्योंकि यहाँ चार के बाद रिपीट है, कहीं दो के बाद रिपीट होगा, कहीं सात के बाद रिपीट होगा। मतलब ऐसे केस में हम क्या करेंगे, जैसे जैसे रिपीटेशन होगा उसी से हम पावर को डिवाइड करते हैं। अब यहाँ देखो ये कैसे निकला, मैथमेटिक्स में जब हम लोग इंटर इंटर पढ़ते हो या आगे पढ़ते हो तो जब उसका मॉड्यूल निकालते हैं तो बड़ा होगा उसमें, तो उसमें जो है जो नंबर प्राइम होता है उसे एक कम आ जाता है, जो रिपीटेशन होता है एक कम पर आता है। जैसे मान लो इलेवन है, प्राइम नंबर है तो दस पर होगा, किस पर होगा, दस पर होगा। तो यहाँ पर दस से इसको हम डिवाइड कर देते हैं। जैसे यहाँ इस पर चार पे था, जैसे इसको हम डिवाइड करते बार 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 इलेवन से पावर को, तो टेन टाइम्स दस बार होने के बाद क्या होता, वो रिमाइंडर क्या हो जाता, एक आ जाता, और एक के बाद क्या होता, रिपीट हो जाता है। तो हम दस से इसको डिवाइड कर देते तो कितना बचता, दस नौ नब्बे, कितना बचता, सात। मतलब सात की पावर सात तो लेना ही पड़ेगा। जैसे दो बार ले लिया, सात सती उनचास ले लिया, दो बार हो गया फिर उनचास हो गया, दो बार हो गया फिर उनचास हो गया, बस एक बार सात बचा। इतना तो आपको लिखना ही पड़ेगा। इसके बाद तो सात की पावर सात को दो दो बार ले लिया, छः बार हो गया एक। अब ग्यारह चौक चौवालीस, यहाँ पाँच बचा, यहाँ पाँच बचा, यहाँ पाँच बचा। अब फिर इंटू कर सकते हो, पचम पच्चीस हो गया, ग्यारह दूनी बाईस, इसी को रिमाइंडर कहते हैं, जितना बार काटते रहो। पच्चीस हो गया, बाईस कितना बचा, तीन हो गया, फिर पंद्रह हो गया, कितना बचा, चार, फिर चार सत्ती अट्ठाईस हो गया, ग्यारह दूनी बाईस, कितना बचा, छः। तो यहाँ से रिमाइंडर कितना आया, छः। ये एक ऐसा लेवल है कि लास्ट में यही आपको पढ़ना होता है, केस वन, केस टू और एक केस थ्री जब प्राइम नंबर होता है लेकिन पावर कुछ अलग होती है। यहाँ तो एन माइनस वन लिखा था वहाँ, लेकिन क्या होता है हम लोग उसका क्या निकाल लेते हैं, उसका रिपीटिंग नंबर निकाल लेते हैं। और रिपीटिंग नंबर कैसे निकालते हैं, प्राइम नंबर से एक कम। अच्छा, अगर मान लो कोई दूसरा नंबर होता है प्राइम ना होता तो रिपीटिंग कैसे होगा, जैसे मान लो यही होता दो की पावर नाइन्टी सेवन, यहाँ फिफ्टीन लिखा होता, पंद्रह। अब कैसे रिपीटिंग कहाँ से होगा, तो बार बार तो डिवाइड नहीं करेंगे, दो की पावर एक को पंद्रह से किया, दो की पावर दो। अब देखो जब पंद्रह लेंगे तो यहाँ पे कितना आएगा, इसको तीन गुणे पाँच कह सकते हैं, तीन गुणे पाँच। अभी प्राइम नंबर में टूट गया, एक इसका कम कर देंगे दो आएगा, इसका एक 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 कम कर लेंगे तो चार आएगा, तो कितना होगा आठ। तो ये आठ पर रिपीट होगा, कहाँ रिपीट होगा, आठ पर। वैसे दो की पावर चार पर भी जो है देखो हो रहा है, जैसे पंद्रह है इसको सोलह कहेंगे और सोलह बटा पंद्रह यहाँ भी रिमाइंडर एक आएगा, तो चार से भी शुरू हो जाएगा, तो कोई कोई अपवाद भी होते हैं, तो हम आठ से भी भाग करो तो भी वही आंसर देगा, चार से करोगे तो आठ से भाग करोगे तो बारह ठीक छियानवे हो गया, एक बचेगा टू की पावर वन अपान कितना हो गया फिफ्टीन, रिमाइंडर तब भी टू आएगा ये, और चार से काटोगे चार दूनी आठ तब भी एक ही बचेगा तुम्हारा। तो रिपीटेशन वही चार या आठ, लेकिन ये पर, ये नंबर मॉड्यूल से निकालते हैं, है ना, प्राइम नंबर फैक्टर करके। अब आते हैं क्वेश्चंस पे। जो क्वेश्चंस हैं अपने पास, एक क्वेश्चन जो है, जैसे मान लो पहला क्वेश्चन ये वाला अपने पास है, ये वाला। अब देखो पहला क्वेश्चन जो है ये कह रहा है फोर्टी थ्री की पावर, ध्यान से समझो बिल्कुल, कह रहा है कि फोर्टी थ्री की पावर एटी सिक्स और डिवाइड बाई कितना है, फाइव है। अब फाइव कैसा नंबर है, प्राइम नंबर है, लेकिन यहाँ भी कैसा है, बड़ा नंबर है। अगर नीचे बड़ा नंबर है तो उसको पहले छोटा कर लेंगे, पेड़ मोटा है उसको पहले छांट लेते हैं उसको हल्का सा। तो पाँच से इसको भाग करेंगे तो पाँच से पहाड़ा पढ़ेंगे तैंतालीस में, तो कितनी बार जाएगा, आठ बार, तो कितना बचेगा तीन, तो तीन की पावर कितना हो जाएगा छियासी और बटा कितना हो जाएगा पाँच। पहला स्टेप क्या करेंगे, अगर बेस बहुत बड़ा है तो बेस को क्या करेंगे, बेस को छोटा करेंगे। अगर बेस क्या है बहुत बड़ा है तो बेस को क्या करेंगे, बहुत ही छोटा कर लेंगे उसको। जैसे पाँच की टेबल इसमें पढ़ लेंगे, पहले बेस में पढ़ेंगे तो ये आ गया। अब पाँच का क्या होगा, रिपीटेशन कहाँ शुरू होगा, क्योंकि प्राइम नंबर है, चार पे शुरू होगा, एक कम कर देते हैं। पाँच की रिपीटेशन कहाँ शुरू होगी, चार पे। अब इसको हम चार से भाग करेंगे, जैसे ही चार से भाग करेंगे, चार दूनी आठ, चार एक कम चार, कितना बचेगा, तो तीन का स्कोर कितना हुआ नौ, और नौ को जब पाँच से काटेंगे तो पाँच एक कम पाँच कितना बचा चार, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा चार। कोई डाउट? अब इसके पे लगा के दिखाओ मुझे, तीन की पावर इक्कीस है तो ये तो बहुत आसान हो गया, यहाँ तो भाग भी नहीं करना है इसको पावर को, तो पाँच में से एक कम कर दो कितना आ गया चार, और चार से इसको भाग कर दो पावर को, क्योंकि बेस तो बेस थोड़ा मोटा है बहुत सारा, बेस बहुत पतला है, जब बेस बहुत पतला है तो उसको नहीं डिवाइड करना है। अब क्या करो, चार से इसको डिवाइड करो, चार पंचे बीस, कितना बचा एक बचा। तो हम क्या करेंगे, थ्री की पावर वन अपान फाइव। हाँ ये ध्यान दे लो कि ये जो तुम्हारा डिविजर होता है और ये जो डिविडेंड होता है ये तुम्हारा क्या है, ये तुम्हारा भाज्य है, ये क्या है भाजक है, है ना। तो इसको जब भाग कर रहे होते हैं किससे, पाँच से, तो हमारा जो छोटा होता है ये लेस देन होता है, ये छोटा होता है तो वही रिमाइंडर हो जाता है, मतलब हम डिविडेंड ही क्या हो जाता है, रिमाइंडर हो जाता है, तो थ्री ही रिमाइंडर हो जाएगा। यही छोटा है ना तो उसमें पहाड़ा एक ही बार जीरो बार जाएगा। देखो चेक करके, अगर तीन को हम पहाड़ा पढ़े पाँच का तो जीरो बार जाएगा, तो कितना बचेगा, तीन ही बचेगा ये।
पॉइंट नहीं लगाएँगे ना सर?
कुछ नहीं, इसमें रिमाइंडर चाहिए हमको, है ना। अब देखो यहाँ पे, अब ये क्वेश्चन कितना बढ़िया है, सैंतीस की पावर उनचास बटा सात। अब सैंतीस उसे लगाना चाहिए सबको, सैंतीस की पावर उनचास फोर्टी नाइन, थर्टी सेवन की पावर फोर्टी नाइन अपान सेवन। अब ये करना है तो पहले क्या करेंगे इस क्वेश्चन में, पहले क्या पावर देखेंगे या पहले बेस देखेंगे? बेस बड़ा है, अगर बेस बड़ा है तो सेवन का टेबल इसमें पढ़ेंगे पहले।
Yes sir.
दो चीज़ करनी है, ध्यान समझिएगा, दो चीज़ें करनी है ज़िंदगी में, REMINDER THEOREM नहीं फंसेगा सवाल। मोटा बेस है तो छांट दो उसे, इसी से पहाड़ा पढ़ना होता है इसमें।
Yes sir.
क्यों? वही तो बाइनोमियल ने कहा था कि x माइनस ए अपान की पावर n अगर x से डिवाइड होता है, मतलब जो यहाँ होता है उसी का यहाँ मल्टीपल बनाते हैं, जो यहाँ है उसी का यहाँ क्या बनाते हैं, मल्टीपल बनाते हैं। अब देखो सात के पावर पढ़ो पैंतीस, कितना बचा, दो की पावर उनचास बटा कितना हो जाएगा सात। इतना छोटा हो गया पहला स्टेप में। उसके बाद हम क्या करेंगे, इसको सात से एक कम कर लो, प्राइम नंबर है छः हो गया, और इसको छः से पहाड़ा पढ़ लो तो छः अठी अड़तालीस, एक बचा, तो दो की पावर एक बटा सात, कितना आंसर आया, दो आया। ये बात समझ में आई। अब जो है यहाँ पर, अब जो है इसको, इसको फिर एक बार हम समझा दे रहे हैं। चलो सैंतीस की पावर उनचास था और भाग करना था सेवन से और बताना था रिमाइंडर, तो बेस सात पचे पैंतीस, कितना बचा दो, दो की पावर उनचास क्या हो गया सात, सात कैसी संख्या है प्राइम, अभाज्य है, तो इसका जो रिपीटेशन होता है एक कम पे होता है, जस्ट एक कम पर होता है, प्राइम नंबर है एक घटा दो उसमें से, तो एक कम पे होता है तो छः से भाग कर देंगे इसको हम, छः अठी अड़तालीस कितना हुआ एक हुआ, मतलब दो की पावर एक बटा सात, अगर दो की पावर एक की वैल्यू दो है और बटा सात है तो रिमाइंडर कितना आ जाएगा, दो आ जाएगा।
Yes sir.
ये तो ये कॉन्सेप्ट है, बार बार वही रिपीट कर रहे हैं। रिमाइंडर निकालना है, प्राइम नंबर है तो हम क्या करेंगे, एक घटा देंगे, है ना, मतलब बहुत कठिन तो नहीं लग रहा होगा। अब जैसे हम बात करें इस क्वेश्चन की, नौ की power nine one nine nine zero divide by eleven, अब इसको लगाना है मान लो, तो नौ की पावर, नौ की power one nine nine zero divide by कितना है, इलेवन है, तो अब इलेवन कैसा नंबर है,
Prime number.
प्राइम नंबर है। जब प्राइम नंबर है तो हम क्या करेंगे, इसको एक कम कर देंगे इसमें, तो ये दस से क्या होगा, दस पे रिपीटेशन होगा।
Yes sir.
अब ये तुम्हारा नौ की पावर किस पे चलेगा, जो दस पे होगा वही इसका होगा। देखो ये दस से काट कट रहा है ना पूरा पूरा, मतलब जो नौ की पावर दस पे आएगा वही नौ की पावर उन्नीस सौ नब्बे पे भी आएगा।
जो नौ की पावर दस पे आएगा वही उन्नीस सौ नब्बे पे आएगा। अब हम क्या करेंगे, यहाँ नौ की पावर कितना लिखेंगे, दस, कितना डिवाइड बाई इलेवन, ये छोटा हो गया। लेकिन जब अब इसकी बात करेंगे हम, चूँकि यहाँ डिफरेंस कितना है, यहाँ नौ है यहाँ इलेवन, वो तो है नहीं कि ए की power n upon a plus one, एक का डिफरेंस होता है तब वो सूत्र लगता है। जैसे ये वाला फॉर्मूला है, अगर एन ऑड होता इवन होता, ऑड होता तो ए हो जाता, इवन होता तो वन हो जाता। यहाँ डिफरेंस कितने का है, दो का है। तो यहाँ पर अब पावर दस है तो नौ की पावर दस, या तो इसको जो है टेबल नौ की पावर दस बार लिखना पड़ेगा, या तो इलेवन के फैक्टर में इसको तोड़ लो। जैसे इलेवन माइनस हम इसको नाइन भी कह सकते हैं, इलेवन माइनस टू कह सकते हैं बाई टेन अपान कितना इलेवन, तो इसको माइनस टू की पावर टेन कह सकते हैं। माइनस टू की पावर, मैं यहाँ लिख रहा हूँ, इसको माइनस टू की पावर क्या कह सकते हो, टेन। इसका भी रिमाइंडर सेम वही आएगा। देखो इसके रिस्पेक्ट में इसको तोड़ दिया नौ को, तो इलेवन माइनस टू कहते हैं। अब ये वाला रिमाइंडर देता है, कौन देता है, अब ये वाला रिमाइंडर देता है, ये वाला, ये वाला रिमाइंडर देगा मुझे, तो माइनस के साथ, लेकिन तो माइनस की पावर इवन नंबर प्लस हो जाता है। तो इसको तोड़ोगे तो चार गुणे चार गुणे चार गुणे चार, मतलब तीन तीन भी ले सकते हो, चौंसठ चौंसठ ले लो, ज़्यादा सही है, तीन तीन में तोड़ दो, चौंसठ एक हो गया, एक चौंसठ हो गया, तीन तीन नौ हो गया, तीन तीन छः तीन नौ, एक चौंसठ हो गया, अब एक बचा सिर्फ दो, जैसे तो अपान कितना हो जाएगा इलेवन, तो यहाँ कितना ग्यारह छः का छाछठ, माइनस का दो बचा। एक पॉजिटिव रिमाइंडर भी होता है, एक निगेटिव होता है। आगे पढ़ेंगे तो माइनस आएगा, पीछे पढ़ेंगे तो प्लस आएगा। जैसे छाछठ में पढ़ा सिक्सटी सिक्स, इसमें पढ़ा तो भी माइनस टू आएगा, इसमें पढ़ा तो माइनस टू आएगा, और यहाँ तो वो टू हाई है, तो यहाँ कितना आया तुम्हारा दो दूनी चार दूनी आठ, ये माइनस का आठ हो गया, हो गया। अब दो है इंटू दो तो माइनस का सोलह हो गया, माइनस का सोलह बटा कितना ग्यारह। अब जो वो माइनस का है तो उसकी टेबल आगे पढ़ेंगे, ग्यारह दूनी बाईस, ग्यारह दूनी बाईस, तो सोलह चार दो छः, कितना आंसर आएगा छः। माइनस सोलह को, माइनस सोलह को जब डिवाइड करेंगे किससे, इलेवन से, तो माइनस टू टाइम्स जाएगा, माइनस बाईस, तो प्लस हो जाएगा सोलह में बाईस, सोलह कितना अंतर होता है छः, ये ऐसे। तो ये क्वेश्चन थोड़ा बढ़िया था, नौ की पावर उन्नीस सौ नब्बे और डिवाइड बाई इलेवन, ये जब गजब का क्वेश्चन था, सीखने लायक सवाल था। इसमें क्या करेंगे, पहले तो इसका एक कम कर देंगे दस, इसको दस पे इस कट रहा है पूरा पूरा, तो वही आएगा नौ की पावर दस, मतलब नौ की पावर दस अपान इलेवन का वही रिमाइंडर होगा जो इसका होगा।
पहला केस, रिपीटेशन कहाँ शुरू होगा? दस पे ही शुरू होगा। तो अगर इसको इसको फिर क्या करें हम, ग्यारह में नौ घटा दिए, ग्यारह में नौ तो दो बचा, तो लेकिन ये माइनस का आ गया, ग्यारह माइनस टू हो जा हो रहा है यहाँ पे, देखो ध्यान से, ये तुम्हारा जो है इलेवन माइनस टू हो रहा है कि पावर दस अपन इलेवन, तो ये वाला रिमाइंडर देता है मुझे। तो माइनस टू की पावर दस, तो अगर माइनस टू की पावर दस, अगर मैं इसका मान तुम्हें याद है तो एक हज़ार चौबीस होता है, दो की पावर दस कितना होता है, तो आ, आपको याद है तो आप सीधे उत्तर लगा सकते हो एक हज़ार चौबीस। ये सब बवाल नहीं करना पड़ेगा, ये तो तब है जब आपकी मैथ्स कमज़ोर है वरना आपको सीधा याद होगा। तो ग्यारह का पहाड़ा पढ़ो इसमें, और माइनस टू माइनस टू कितनी, पाँच पर पेड़ बन रहे हैं इवन में, तो प्लस हो जाएगा ग्यारह नवा निन्यानवे, ग्यारह नवा निन्यानवे, कितना बचा इसमें तीन, चौंतीस, कितना बचा चौंतीस, ग्यारह नवा निन्यानवे और कितना बचा तीन, फिर चौंतीस, ग्यारह दूनी बाईस और ग्यारह तिया तैंतीस, इसका एक आएगा रिमाइंडर, यहाँ छः नहीं आएगा।
गलत हो गया सर।
कहाँ गलत हुआ था ये?
चौंसठ एक चौंसठ हटेगा।
अच्छा एक चौंसठ हटेगा, हाँ इसमें जो है गलत कर दिए थे। तो दो की पावर दस है ना, तो लिखो दो की पावर कितना करेंगे इसमें, अगर जो है लेते हैं दो की पावर तीन एक कर दिया, दो की पावर तीन एक कर दिया, तीन तीन छः हो गया, और दो की पावर तीन एक कर दिया। अच्छा हम गड़बड़ कर दिए थे, दो की पावर वो बहुत लंबा लिख दिए, हम कर देंगे, सही है, हो जाएगा। जैसे चौंसठ है, चौंसठ जो है हम क्या बोलेंगे इसको, दो की पावर पाँच हो गया ना, देखो छः, दो की पावर छः है, तो उसके बाद हो जाएगा। चलो देखो अगली बार क्या करेंगे, तीन की पावर सैंतीस डिवाइड बाई सेवेंटी नाइन। अब तीन की पावर सैंतीस है और डिवाइड बाई कितना है सेवेंटी नाइन, तो ये तुम्हारा जो है इस, ये भी प्राइम नंबर है, तो ये कम कर दो कितना हुआ सेवेंटी एट।
Yes sir.
अब सेवेंटी एट तो बहुत रिपीटेशन हो जाएगा, सैंतीस ही पूछ रहा है, तीन की पावर सैंतीस। तो इसका आंसर आप कमेंट करके मुझे बताओगे, जो सिखाया मैंने अभी कैसे इसका फैक्टर बनेगा, तीन की पावर सैंतीस है तो सेवेंटी नाइन के हिसाब से डिफरेंस लेके इसको लगा के मुझे इसका कमेंट करके बताओगे इस क्वेश्चन का आंसर। अब इसके बाद देखो इसे, अब ये क्वेश्चन इतना बढ़िया है, देख के लोग डर जाएंगे कि छः की पावर कितना है, छः की पावर एक सौ अट्ठाईस है और डिवाइड बाई कितना है सेवन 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 है ये। अब इतना बड़ा नंबर देख के कभी घबराना मत, क्योंकि नीचे अगर बेस बहुत बड़ा है तो कुछ खेल हुआ है, मतलब ये उसी का फॉर्मेट लगेगा, ये वाला, ये वाला फॉर्मेट इसमें लगता है ए प्लस वन वाला, ये वाला। तो इसको मतलब इसके नज़दीक तक लाते हैं, जैसे इसके पास हम छः की पावर को लाएंगे जैसे पहले छः की पावर जाएंगे तो छः की पावर दो कहाँ जाएंगे, छत्तीस पे जाएंगे सर, छः गुणे छः गुणे छः गुणे छः, तो ये छत्तीस हो गया, गुणे ये छत्तीस हो गया। अब छत्तीस छत्तीस का गुणा क्या होता है, छत्तीस का स्क्वायर, तो छत्तीस का स्क्वायर कैसे निकालते हैं, इसको निकालेंगे छः का छत्तीस हो गया, अठारह दूनी छत्तीस तीन उनतालीस हो गया और तीन ग्यारह सौ छियानवे। इसको जब फिर छः से गुणा करेंगे एक, मतलब छत्तीस छत्तीस इंटू छः ले रहे हैं ना, तो इंटू छः, हाँ, तो यहाँ पे कितना आएगा, छः एक छः छत्तीस, छः नौ चौवन, चौवन तीन सत्तावन, सतहत्तर सौ छिहत्तर आ जाएगा। मतलब ये छः की पावर जो हमारा आ रहा है दो दो चार एक पाँच, तो मतलब छः की पावर कितना हो जाएगा, छः की पावर पाँच, ये पाँच पे ये बन रहा है और पावर इसको पाँच से भाग कर देंगे, पाँच दूनी दस, पचम पच्चीस, इतना हो जाएगा, और एक छः की पावर तीन अलग हो जाएगा, पच्चीस पंचे एक सौ पच्चीस, तीन एक सौ अट्ठाईस। अब तुम्हारा सेवन सेवन और सेवन सेवन चार बार लिख देंगे ऐसे। ये जो ऊपर आया है और सेवन सेवन क्या बचा, देखो ये जो आया है नंबर छः की पावर पाँच, मतलब ये तुम्हारा सेवन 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 सिक्स आ गया कि पावर पच्चीस आ गया। ये डिवाइड बाई कितना हो गया, सेवन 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 सेवन, और ऊपर इंटू छः की पावर तीन कितना, छः छः दो सौ सोलह होता है। मतलब ये रिमाइंडर हमको क्या देगा, ये रिमाइंडर हमको एक देगा, नहीं ऑड है, पावर कैसी है, ऑड है, तो यही रिमाइंडर देगा। तो कितना देगा, seven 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 six remainder देगा, और ये जो यहाँ डिवाइड करेंगे तो दो सौ सोलह देगा, तो दो सौ सोलह दोनों जोड़ देंगे तो कितना आएगा, छः छः बारह, एक बढ़ा दो ऐसे इसमें, सात एक आठ एक नौ और सात दो नौ, ये तुम्हारा बनेगा। जब इसको हम भाग करेंगे किससे, सेवन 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 से, तो एक ही बार टेबल जाएगी, सेवन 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 और घटा देंगे कितना आएगा, सात पाँच बारह, यहाँ बचा आठ, आठ में सात गया एक और नौ में सात गया दो, दो सौ पंद्रह। तो आंसर हमारा कितना आएगा, दो सौ पंद्रह। कितना आंसर आएगा, इसका आंसर आएगा दो सौ पंद्रह। कैलकुलेशन को ध्यान से देखो,
यही गड़बड़ हुई है सर छत्तीस छत्तीस
ये बिल्कुल सही है, एक भी हो इंटू वही आएगा, छः छः छत्तीस, अठारह दो छत्तीस उनतालीस, तीन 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 नौ दो तीन बारह, गुणा करोगे वही आएगा, छः छः छत्तीस, छः चौवन तीन सत्तावन, छः दूनी बारह, पाँच सत्रह, छः कम छः एक सात। वो इंटू बिल्कुल एग्जैक्ट आगे है और बिल्कुल आगे कैलकुलेशन बिल्कुल सही है, इसको आप नोट कर लो। इसके बाद ये क्वेश्चन, ये क्वेश्चन तो बहुत आसान है, इसमें क्या करोगे, इसको अगर ये वाला क्लियर ना हो तो एक बार फिर समझा दें, हो गया क्लियर, एक बार बता दें।
एक बार
अब देखो छः की पावर जो है, देखो ध्यान से, छः की पावर एक सौ अट्ठाईस है और हमें डिवाइड करना है सेवन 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 से। हम क्या कर-, जानते हैं, जब नीचे बहुत बड़ा नंबर होता है तो कुछ ना कुछ उसमें खेल होता है, तो हम क्या करेंगे, इस बेस को इस जैसा बनाने की कोशिश करेंगे।
वो बन जाता है, ठीक। तो छः की पावर हम जब पाँच कहते हैं तो ये तुम्हारा सेवन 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 सिक्स होता है ये। तो हम क्या करेंगे, इसको छः की पावर पाँच लेंगे और इसकी पावर जो है पाँच है तो पाँच इसको पढ़ेंगे, पाँच दूनी दस और पचम पच्चीस एक सौ, लेकिन तीन छः बच गए। अब इसको लिख दिया ऐसे, इस तरह लिख दो, ऐसे लिख दो इसको। ऐसे लिखने के बाद ये जो वैल्यू आई है ये आई है सेवन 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 सिक्स की पावर पच्चीस, ये अलग कर लो, इंटू दो सौ सोलह अलग कर लो। अब जब हम इसको डिवाइड करेंगे इस नंबर से, इससे, तो ये तुम्हारा रूल बन गया। कौन वाला रूल बन गया? ये रूल बन गया तुम्हारा ए की power n upon a plus one वाला। और यहाँ पर एन कैसा है, ऑड है, तो रिमाइंडर हमारा ए आएगा। रिमाइंडर कौन सा आएगा? यहाँ रिमाइंडर ए आएगा। अब जैसे ही पता चल गया रिमाइंडर ए आएगा तो ये रिमाइंडर यहाँ से ये आ गया सेवन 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 सिक्स आ गया। और यहाँ जब डिवाइड किया तो ये छोटा है तो वही आएगा दो सौ सोलह, तो हमने प्लस कर लिया, तो छः छः बारह, सात एक आठ एक नौ और सात दो नौ, ये नंबर आया। अब इसको इससे जब डिवाइड करोगे तो वही पास ही में तो घटाई दो इसमें, तो जब भाग करोगे एक की बार टेबल जाएगी इसमें, तो सेवन नाइन नाइन टू में से सेवन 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 जब माइनस करोगे तो सात पाँच बारह, ये पाँच आ जाएगा, है ना। मतलब सेवन नाइन नाइन टू को जब भाग करोगे, ऐसे भाग करोगे ना, सेवन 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 सेवन, तो एक ही बार टेबल जाएगी ना, तो सिर्फ माइनस ही तो करना होता है। तो यहाँ कितना है पाँच, आठ हम सात गया एक, और यहाँ बचा तुम्हारा कितना नौ में दो सौ पंद्रह, इसलिए कितना आंसर आया था दो सौ पंद्रह। ये बात आई समझ में। अब जो है एक क्वेश्चन, ये क्वेश्चन आसान इसलिए है क्योंकि इसका एक सूत्र होता है कि x power, अगर हम बात करें x power n और प्लस ए की पावर n, अगर n odd होता है तो इसका जो गुणनखंड होता है ये, वो x plus ए होता है, ये इसका फैक्टर होता है x plus ए। तो ऑलरेडी देखो यहाँ पर ध्यान से समझो, तो यहाँ पे पाँच और यहाँ पे नौ, नौ पाँच जोड़ोगे चौदह हो जाएगा, और चौदह से भाग करना है मतलब पूरा पूरा कट जाएगा, तो रिमाइंडर तुम्हारा जो है यहाँ क्या आ जाएगा, जीरो आ जाएगा, पूरा पूरा कट जाएगा, कुछ नहीं बचेगा। समझ गए? चलो अब ये क्वेश्चन देखो बहुत आसान एक दे दिया गया। सत्रह की पावर कितना है, दो सौ है, और डिवाइड बाई कितना है, अठारह है ये। तो ये बिल्कुल वही फॉर्मेट है, ए की power n upon a plus one वाला फॉर्मेट है। तो इसमें ए जब से मान लो है, यहाँ पर पावर कैसी है, इवन है, और इवन केस में रिमाइंडर कितना होता है, वन होता है, इसलिए यहाँ का आंसर ये जो रिमाइंडर आएगा ये रिमाइंडर एक आएगा यहाँ का। बिल्कुल सेम वही क्वेश्चन जो अभी बताया था मैंने उसी तरीके का। अब ये क्वेश्चन है जो नाइन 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 है, ये लगातार लिखा हुआ तेरह से, तो यहाँ के नियम लिख लो एक, नियम ये लिख लो, वैसे अपनी किताब मैथ्स वाली जो क्वांट है Manishometry, उसमें ये सब लिखा हुआ है नियम। उसमें क्या लिखा हुआ है कि कोई नंबर अगर छः बार लिखा है, छः बार सेम नंबर, छः बार एक ही अंक लिखा जाए, छः बार एक ही अंक लिख दिया जाए, लिख दिया जाए, इसको लिख लो कॉपी पे, लिख दिया जाए तो वह संख्या जो है तीन, सात, ग्यारह और तेरह और सैंतीस से क्या होती है, डिविजिबल होती है। तीन, सात, ग्यारह, तेरह और सैंतीस से विभाजित होती है। एक तीन लिख लो, सात लिख लो, ग्यारह, तेरह और सैंतीस, ये इतने नंबर जो होते हैं उससे क्या होती है, डिविजिबल होती है। कितने नंबर? छः छः। अब देखो दो यहाँ बनाओ जोड़ा, दो हो गए चार, दो छः, ये पूरा पूरा कट गया। अब कितने बचे? तीन। इसमें तेरह की टेबल पढ़ लो, तो तेरह, तेरह छंग अठहत्तर, तेरह सत्ती इक्यानवे, कितना बचा? इक्यानवे, आठ, नवासी। तेरह छंग अठहत्तर, अठहत्तर है दो, नौ दो ग्यारह, कितना आंसर आया? ग्यारह। मतलब छः पूरे पूरे कट जाएंगे, जो आगे के तीन बचेंगे उसमें हम क्या करेंगे, टेबल, क्योंकि छः पूरे काट देंगे हम। ये नियम अगर आएगा, नंबर क्या नियम होता है कि छः बार कोई संख्या लिखी होती है तो वह सदैव तीन, सात, ग्यारह और तेरह तथा सैंतीस से सदैव विभाजित होती है। ये लिख लोगे अगर आप तो छः नंबर पूरे पूरे काट देंगे, जो बचेगा उसको डिवाइड कर लेंगे, उत्तर आ जाएगा अपना। अब ये वाला क्वेश्चन भी फिक्स है कि 10 की पावर n जो होता है, इसको जब हम 6 से भाग करते हैं तो n कुछ भी हो सदैव रिमाइंडर चार ही आता है। ये मतलब 10 की पावर n को अगर हम इससे भाग करते हैं तो ऑलवेज, ये ऑलवेज होता है। ये क्या होता है, ये ऑलवेज होता है। तो यहाँ देखो 6 से पहाड़ा पढ़ेंगे तो यहाँ, यहाँ कितना आएगा, 6 से पहाड़ा पढ़ेंगे तो इसमें कितना आएगा, यहाँ पे आएगा तुम्हारा, यहाँ पे चार, चार आएगा, यहाँ पे कितना आएगा चार, यहाँ चार, यहाँ सब में चार ही चार आएगा। तो चार कितनी बार आएगा, पाँच सौ बार आएगा। चार कितनी बार आएगा, पाँच सौ बार। लेकिन तीन बार वाला जो चार होगा, ध्यान से देखना, तीन बार वाला चार होगा वो कट जाएगा क्योंकि ये बारह हो चुका होगा। तो हर तीन तीन ग्रुप में जो चार होगा वो कैंसिल हो जाएगा। तो तीन से हम इसको भाग करेंगे पाँच सौ, क्योंकि तीन तीन हमको काटते रहना है। तो तीन से काटेंगे तो कितना आएगा तुम्हारा, तीन एक कम तीन, दो बीस, तीन छः अठारह, दो बीस अठारह, सिर्फ दो बचेंगे। मतलब हमारे पास दो चार बचेंगे, चार प्लस चार बटा छः, मतलब चार जो है तीन तीन के जब ग्रुप बनाएंगे तो उसमें दो जो है चार छूट जाएंगे, बाकी सब तीन तीन के कट जाएंगे। जैसे यहाँ चार चार, ये तो पता हो गया ऐसे क्वेश्चन में चार बचता है तो यहाँ चार चार बचता रहेगा।
लेकिन जैसे मान लो तीन है तो तीन एक दो तीन, ये तीनों क्या हो जाएंगे, ये तीनों कैंसिल हो जाएंगे, तो तीन तीन क्या होते रहेंगे, कैंसिल। तो 500 में कितने बने बनेंगे पेयर, तीन से काटोगे तो बनेंगे चार सौ अट्ठानवे।
Yes sir.
चार सौ अट्ठानवे तीन से कट रहा है, मतलब सब खत्म हो जाएंगे। चार सौ अट्ठानवे, चार सौ अट्ठानवे, नौ चार तेरह और तेरह आठ इक्कीस, है ना, सम कटना चाहिए तीन से, तो ये कट रहा है, तो इसका मतलब दो ही बचेंगे। तो चार चार आठ, आठ को जब छः से काटेंगे तो रिमाइंडर कितना आएगा, तो रिमाइंडर आएगा टू। ये तो ये जो क्वेश्चंस हैं बहुत इंपॉर्टेंट हैं, ये नियम ध्यान रखिएगा। दस की पावर एक छः से काटेंगे चार ही बचेगा, चार चार बचेगा कितनी बार, पाँच सौ बार बचेगा। फिर दिमाग लगाओ कि यार चार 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 मतलब तीन बार जोड़ने पर छः से कट जा रहा है, मतलब चार चार आठ चार बारह, तो तीन तीन तो कटते रहेंगे पेड़ में, तो मतलब बचे कितने, पाँच सौ में बनाने हैं तो पाँच सौ में लगभग कितने बन जाएंगे, तो दो चार सौ अट्ठानवे कट जाएंगे, तो बचेंगे कितने, दो बचेंगे, तो दो चार प्लस चार कितना होता है, आठ, आठ को जब छः से काटेंगे कितना बच जाएगा, दो, है ना। तो ये क्वेश्चंस एक एक क्वेश्चन, अब जो क्वेश्चन आए हैं ये जो फॉर्मेट है ये थ्योरम पर है। थ्योरम क्या कहती है, जो सबसे पहले कहे थे नंबर नहीं पता होता है तो हम उसकी जगह पे रिमाइंडर यूज़ करते हैं। लिख लो कहीं, नंबर ना पता हो तो उसकी जगह पे रिमाइंडर यूज़ करते हैं। जैसे देखो ये सीजल का सवाल पूछा हुआ है 2023 का, जब m को सात से डिवाइड करते हैं तो शेषफल पाँच आता है। मतलब जो m है, जो m है उसको जब सात से डिवाइड करते हैं तो जो रिमाइंडर आता है वो कितना आता है, वो पाँच आता है। अब कहता है थ्री एम को डिवाइड करना है सात से, तो जहाँ m है वहाँ क्या पुट कर देंगे, रिमाइंडर, तो हो जाएगा पाँच तीन पंद्रह हो जाएगा, और सात का पहाड़ा पढ़ो तो एक बार सात दूनी चौदह जाएगा, एक ही बचेगा, पहाड़ा इसमें पढ़ लेना पंद्रह में, तो ये एक बच जाएगा, ये आंसर हो जाएगा। ये सीजल दो हज़ार तेईस का सवाल है, है ना। ऐसे ही अगला सवाल देखो, सेम है भाई, जब एक ये भी सीजल का दो लिखा हुआ है, दो हज़ार उन्नीस का पूछा हुआ सवाल है, तो जब एक पूर्णांक एन को सेवन से डिवाइड करते हैं, ये भी सेम वैसी सवाल है। देखो एन को जब सेवन से डिवाइड करते हैं तो रिमाइंडर हमारा कितना आ रहा है, रिमाइंडर हमारा तीन आ रहा है। जब संख्या के छः गुने को मतलब सिक्स एन को भाग करते हैं किससे, सेवन से, तो यही तीन यहाँ पुट कर देंगे तो छः तीन अठारह हो जाएगा, सात से भाग कर देंगे, सात दूनी चौदह, कितना बचेगा, चार बचेगा आंसर। तो इसमें आंसर है चार हो जाएगा। इतने क्वेश्चन आपके थे इंपॉर्टेंट जो हम करा दिए हैं। नंबर सिस्टम में रिमाइंडर के क्वेश्चंस कराए हैं, कल कुछ और क्वेश्चंस ले लेंगे आपका यूट्यूब चैनल पर, जो हमने ये प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस या कोई टॉपिक, रोज़ एक टॉपिक हम लेकर के आपको समझा रहे हैं। Thank you, मिलते हैं कुछ नए सवालों के साथ फिर। Thank you.